तो ये केपे एस्ट्रोजी वाला आप है सबने डाउनलोड किया होगा इसमें अगर आपको देखना है तो यहाँ पे जो है यह यहाँ पे नई कुंडली बनती है यहाँ पे यहाँ पे आप आपका नाम वगेरा कुछ डाल सकते हैं यहाँ पे और एक्जम्पल यहाँ पे डेट टाइम डाल देंगे ठीक है और यहाँ पे अपना प्लेज डाल देंगे ठीक है और इसको जैसे ही ओके करोगे वो कुंडली खुल जाएगे ठीक है अभी हमारे पास अल्डेडी एक है तो हम उसको खोलते है ठीक है तो यह पहला पेज है और थोड़ा सा नीच राО आपको क्लिक करना है तो आपको क्या आएगा भावचली चार्ट याने कुलitas चार्ट यानि कौन सा चार्ट एपी आला चार्ट अपना ठीक है आप देखोगे कि बहुत सारे planets धर उदर shift हो गए राव यहां था अभी भावचलित में फोर्थ में आ गया पर एक्चुल प्लेस जो है प्लैनेट की वो भावचलित चार्टी दिखाएगा आपको कि वो एक्चुलित कहां बैठा है ठीक है यह भावचलित चार्ट है अपना यहां अगर आप थोड़ा सा लेफ्ट को यह करोगे या फिर यहां पर जो मून दीख रहा है ना यहां पर अगर आप क्लिक करोगे तो यह वाला आपको दीखेगा नेटल चार्ट यहां पर सन हो गया उसका जो स्टार लॉड STL मतलब स्टार लॉड याने नक्षत्र लॉड को स्टार लॉड बोलते हम और उसके आगे जो है वो सब लॉड ठीक है यहां तक सब को समझ में आ रहा है यह वाला चार्ट कहाँ पर क्लिक करना था फिर इससे बताने करने यह जो यहां पर यहां पर लिखा Moon उपर मतलब यह उसका पिच्चर है Moon का उपर right side में एक मड़ मैं दिखाता है हां दिखा दें हाँ यह यहां पर ठीक है तो यहां पर जब क्लिक करोगे तो यह वाला चार्ट कुलेगा यहाँ पे यहाँ पे आप देखोगी कि सन है सन का जो नक्षतर लोड है वो मार्स है और सब लोड जो है वो hoje ठीक है यहाँ पे मूण है मूण का जो नक्षतर लोड वो मरकरी है और साथन है अभी यह हम देखेंगे आगे क्या है और अगर आपको script देखना हो script कैसे होती है तो यहाँ पे click करना होगा आपको यह यहाँ पे जो 3 arrows दिख रहे है यहाँ पे आप click करोगे इसके बाद में यह वाला जो option है नाडी वाला यहाँ पे आप click करोगे वो नाडी वाला जब आप click करोगे तो ऐसी script यहाँ पे हमको आती है ठीक है अभी यह प्लैनेट जो है यहाँ पे है sun स्टार लॉड याने नक्षत लॉड ठीक है यह नक्षत लॉड मंगल और सब लॉड जो है वो है Saturn ठीक है यहाँ पे moon की script हम देखेंगे कि प्लैनेट है moon उसका नक्षत लॉड है mercury और सब लॉड जो है Saturn यहाँ पे देख रहे हैं मंगल मंगल 6,7,12 यह नमबर दे रहा है उसका नक्षत लॉड है राहू और सब लॉड है Saturn ठीक है तो इसको बोलते हम script यह है Sun की script overall अब यह script बंती कैसे है मैं आपको दिखाता हूँ अब यह आपको readyment मिल जाएगी आपको बनाने की ज़रूरत नहीं हमेशा पर यह बंती कैसे ना वो मैं एक बार आपको दिखा देता है क्योंकि वो भी हमको मालूम रहना चाहिए क्योंकि यह बंती कैसे है ठीक है यहां तक clear सबको yes okay जैश्टी जी yes yes यहां पर moon पर click करोगे तो यह वाला चार्ट यहां पर खुल जाएगा दिख रहा है अभी हम क्या करेंगे script बनाएंगे कैसे बनाएंगे अभी सबसे पहले आता है sun sun का नक्षत्र लॉड को ने mars mars तब लॉड को ने saturn saturn okay अभी moon का नक्षत्र लॉड को ने mercury mercury सब लॉड को ने चनी यह समझ में आ रहा है सबको जी ये ये हाँ ये हमको करना नहीं है श्रीफ मैं आपको दीखा रहा हूँ कि ये आये कहा से नमबर ठीक है हमको मालूम रहना चाहिए हम ऐसे उठा रहे sun mars और saturn ये दो ही रोज से हम उठा रहे है नक्षत्र लॉड और sub lord दूनों को लेना है ये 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 नक्षत्र लॉड और ये sub lord ठीक है अभी ऐसे ऐसे लिंगे हम moon moon का नक्षत्र लॉड मरकरी और उसका sub lord saturn ठीक है अभी one by one हम ऐसे जो नो के नो प्लैनेट से उसके बना लेंगे फट से अभी आता है मार्स निमा जी मार्स का कोई ही नक्षत्र लॉड राहू और saturn ठीक है उसके बाद में जैश्री जी जूपिटर का कोई है जूपिटर का सैटन और मरक्यूरी जूपिटर सैटन और मरक्यूरी और कोन है अपने क्लास में और कोई बोलो सैटन सैटन का कोन है नक्षत्र लॉड K2 एंड मून K2 एंड मून ठीक है मरक्यूरी का मार्स अन वेनस मार्स अन वीनस ठीक है और केतू का केतू का है मार्स और ठीक है यहां पे कितने हो गया हमारे एक दो तीन चाथ पाच चेश साथ आठ और रहे गया हमारा वीनस वीनस जुपिटर वीनस वीनस का है नक्षत लौड जुपिटर और उसका जो सब लौड है वो है सैटन ठीक है अभी यह यह चाथ का काम खतम हो गया ठीक है यह चाथ का काम अभी हमारा खतम हो गया मैं स्टार क्यों लगा है हमें सर हाँ मैं बोलूँगा आगे चलके स्टार का एक परपस है मैं आगे चलके बोलूँगा अब चाड दिख रहा है सबको अब हम स्टन की स्क्रिप्ट बनाते हैं न जैश्री जी सन कौन से हाउस का लॉड है यहां दिख रहा है आपको सिंग राशी तो यहां पर नंबर आएगा पाच और कहां बैठा है सन हाँ सन कहां बैठा है टैन थाउस में ठीक है अभी जहां भी बैठा है ना उसको हम रेड करेंगे रेड क्यों करेंगे इसका रीजन मैं आपको बोलता हूँ बाद में ठीक है जहां भी प्लैनेट बैठता है वहाँ पर अभी मंगल हेतल जी मंगल कहां कहां का लॉड है मंगल सेवेंट और कहां बैठा है और सिक्स तुम्हें बैठा है अभी सैटन कहां कहां का लॉड है अभी इसको भी हम रेड कर लेंगे ठीक है जहां पर बैठा है यह क्यों रेड कर रहे है क्योंकि जहां भी प्लैनेट बैठता है न वह हूँ स्ट्रॉंग होता है अभी यहाँ पर फिफ्ट और टैन्त दोनों में से स्ट्रॉंग कौन सा है टैन्थ हाउस ठीक है अभी यहाँ पर यह काम कव आएगा हमको कभी-कभी आपको दोनों नंबर्स आएंगे छे और साथ ठीक है अभी seven हमको पता है शादी का है और six thousand किस चीज़ का है कि शादी में बादा लाता है ठीक है ऐसे दो-दो नमबर्स आएंगे पर अभी यहाँ पे powerful कौन सा घर है seven यह six six thousand यह power इसकी power ज्यादा है तो शादी में problem ज्यादा होगी है ठीक है तो इसके लिए हमको red करना है यह red इसलिए करना है शुरुआत में बाद में आपको जब आदत हो जाएगी तब इसकी जरूरत ने पड़े तब आपको पता है कि house कौन सा strong रहेगा ठीक है अभी जाते हम moon की तरफ moon कहां का लॉड है fourth house का लॉड और seventh में बैठा है ठीक है मरकरी अर्टरी सेकंड थर्षा एंड बैठा है तेंट में रहे रहे और सैटन के हमको उपर मिले आले तो हम डाइरेक कॉपी पेस्ट कर लेंगे ठीक है यह इसको कर लिया हमने red इसको भी हमने कर लिया red ठीक है अभी आती मंगल की बारी बोलो मंगल की मंगल भी हमको मिल चुका है यहां पर पहली तो इसको ही copy paste कर लेंगे अभी राहू का जो है ना राहू का थोड़ा सा अलग है तो हम सबसे last में देखेंगे राहू के तू का ठीक है अभी यहां Saturn है तो Saturn के हम copy paste कर लेंगे अब Jupiter का मुझे बोलो पूई जुपिटर एट नाइन एट नाइन इलेवन एलेवन में बैठा है ठीक है कि हैंने युपिटर के जो रहात मित्त ही है सिद्ध कि मेंशु है बेة है कि नंबर करें यह 예ुस्ट है कि मर्करी मर्करी के अबने लिक यह यह दो त्रेंदस सम av को समझ में आ रहा है यह नंबर कहां सिछ पता होना चाहिए इसे तो हमको रेडिमेट मिलेंगे, अब मिलेंगे यह software में, पर हमको मालूम होना चाहिए, इसके फायदे बहुत तार है, अब इस Saturn हमने लिख लिया, केतु का हम सबसे लास्ट में दिखेंगे, मून का लिखा है हमने, मून का लिखा है, चार और साथ, चार और साथ, ठीक है, मरकरी का भी हमने लिया है यहाँ पर, दो तिन दस्ट, मार्स का भी लिया है हमने, वीनस का कौन बोलेगा, फिक्स, फास्ट और सिक्स, फिक्स, कहां बैठा है, टेंट में बैठा है, ठीक है, और राइट, यह तु का लास्ट में देखेंगे, मंगल हमको मिल चुका है, मंगल हम कॉपी पेस्ट कर लेंगे यहाँ पर, टेंटन का भी हमको मिल चुका है पहले, वो भी कॉपी पेस्ट कर लेंगे, उसका भी है अमारे पास, जुपिटर का भी है, ताटन का भी है अमारे पास, यह हो गया हमादे तारे प्लानेट्स की स्क्रिप्ट रेडी, दिख रहा है सबको, तन यहाँ पे 5, 10, 7, 12, 6, अभी इसमें दिखाता हूँ मैं आपको, दिख रहा है सबको यह स्क्रिप्ट, तन 5, 10 है, हमने भी 5, 10 लिया है, मंगल 6, 7, 12, हमने भी 7, 12, 6 लिखा है, सैटन क्या है, 10, 11, 12, हमने भी 10, 11, 12, अभी यह नंबर्स कहां से आए, सबको समझ में आगए, देखो, चार और साथ, हमने भी लिया है, 4th का लॉड, 7th में बैठा है, मरकरी, 2, 3, 10, यहाँ पे भी 2nd और 3rd हाउस का लॉड है, और 10th में जाके बैठा है, स्टैन, 10th और 11th हाउस का लॉड है, 12th में जाके बैठा है, ठीक है, सबके ध्यान में आ गया, किसी को कुछ दाउट यहाँ पे, नहीं, ठीक है, अब हम देखते हैं राहूर के तो, की राहू एक तो जहाँ बैठा है, वो तो घर ले गई, पर जिसकी राशी में बैठा है ना, जिसकी राशी में अभी राशी की बात चल रही ठीक है, तो उसकी भी घर वो लेता है, ठीक है, अभी यहाँ पे हम देखते हैं, रावू किस की राशी में बैठा है, कोन बोलेगा, राशी के लिए हम राशी चार देखेंगे ठीक है, और किस, देखो, दो क्वोशन में डिफरेंस है, राहू किस घर में बैठा है तो हम किस को देखेंगे भाव चलिट चाड को भाव भाव ने घर ठीक है किस घर में बैठा है तो चोते किस राशी में अगर बैठा है तो यहां पर देखेंगे हम राशी चाड में तो यहां यह चौटे राशी में है ठीक है तो हम यहां लिखेंगे मून की राशी में वो बैठा है अभी मून की राशी में बैठा है इसका मतलब क्या है मून की नंबर भी वो ले लेगा पहले सबसे पहले ठीक है तो यहां पे नंबर आएगा चार और Moon कहा बैठा है 10th 7th में सॉरी ये Moon के नंबर आ गए अभी राहू जिस राशी में बैठा है ना उस राशी के भी वो houses को ले लेता है ठीक है अभी जो प्लानेट राहू को देखता है उत के भी वो houses ले लेता है तो यहाँ पे sun अगर देखेंगे हम तो सन देख रहा है राव को यहाँ पर जो है न द्रिष्टी वैदिक द्रिष्टी काम करती है यहाँ पर ध्यान में रखना ठीक है अभी जुपिटर की कौन सी कौन सी द्रिष्टी आए 579 579 ठीक है मंगल की 478 47 उसके बाद में सैटन 3710 उसके बाद में क्या रह गया अभी अपना बाकी सब प्लैनेट्स को साथ भी द्रिष्टी है चीक है वीनस मरकरी उसके बाद में और क्या रह गया अपना मून सन और कुन सा रह गया तो ये वैदिक द्रिष्टी है ठीक है द्रिष्टी आने देखना ये आपको याद रखने की ज़रुवत नहीं है ये आपको ऐसे भी मिलने आला आपको स्री मालूम रहना चरी तो ये चारों को कॉमन द्रिष्टी है ठीक है तातवी द्रिष्टी आने क्या आए कि डाइरेक्ट सामने वाले घर को देखना है मतलब अभी मानलो सन की सातवी द्रिष्टी कहा गिर रही है एक, दो, ती, चार, पास, छे, साथ थर्ड आउस पे गिर रही है याने रावो पे गिर रही है ठीक है अभी जुपिटर जुपिटर कहा कहा देख रहा है जुपिटर के पास सब के पास सातवी द्रिष्टी जो है वो कॉमन है और ये जो तीन प्लैनेट्स है इनको थोड़े एक्स्ट्रा द्रिष्टिया दिये ठीक है अभी जुपिटर की फिफ्ट द्रिष्टी कहा गिर रही है एक, दो, ती, चार, पास रावो पे गिर रही है पाँच भी द्रिष्टी या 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 आगे रावो की कबजे में ठीक है अभ सैटन जुपिटर की द्रिष्टी में एक बार दिखा देता हूँ कहा का गिर रही है एक, दो, ती, चार, पाच, छे, साथ याँपे भी जुपिटर की द्रिष्टी गिर रही है फिफ्ट आउस पे ठीक है उसके बाद में आट और नौ सैवन थाउस पे भी गिर रही है मून पे भी गिर रही है मैं आप कुझे समझाने के लिए बोल रहा हूँ उसके बाद में मंगल मंगल कहा कहा देख रहा है मंगल देखो एक, दो, ती, चार मंगल देख रहा है केतु को ठीक है चोती दृष्टिश है पाच खे शाथ और आठ नौ दस ठीक है मंगल चार साथ आठ को देखता है और जो सेटन ने वो तीन साथ दस को देख रहा है दृष्टि सब को समझ में आ रही है कोई है जिसको नहीं समझ रहा है दृष्टि यानि देख रहा है सैटन भी राहू को नहीं देख रहा उसके बाद में जुपिटर तो देखा है जुपिटर के नंबर हमने ले लिए ठीक है उसके बाद में मार्स मार्स भी साथ आट मार्स भी नहीं देख रहा है यहां पे यह इसके नंबर खतम हो गए राओ के ठीक है 478911 अभी आते हम केतू की तरफ केतू किसकी राश्य में बैठा है केप्रिकोन केप्रिकोन याने साटन की राश्य में ठीक है तो साटन की नंबर तो सबसे पहले वो ले लेगा सेटन के क्या क्या नंबर है 20-11-12 या अग है सेटन के अब जो प्लैनेट के nenके है राओ qतून आप भी नंबर यह चीन लेते हैं चीन लेते मतलब उनपे इनका हक होता है वह प्लैनेट को तो होता ही है आलउंंग विद्अट इनका भी हक होता है ठीक है तो यह बी उन हावसेस की रिजल देंगे अभी संप के साथ बैटा है यहाँ पर हैं आपटू तो संप के बीजो है वो उस के एकreal को अजय कुछ पिया एक और अन्ब्र के लिए और नम्ब्र के लिए यस यश इस राशी में बैठा है तो फिर ऩे थे तो पिर मखर राशी में बैठा है तो फिर सैटन के नमब्र ली ली हमने है क्योंकि अबी दस ग्यारा बार आँगे, सैटन की नमबर ले लिए है, खुद कहां बैठा है, नाइन्थ में बैठा है कि टेंथ में बैठा है, जैश्री जी, टेंथ में हैं, ठीक है, तो यहां पे अल्रेडी टेंथ तो हमने है, सैटन के वेशे टेंथ तो आ गया हम आए, फिर भी हम ठीक है, तो यह रेड कर लिया, उसके बाद मैं भी सात वाले ले लिए, राशी वाली ले लिए, अभी और कोन एक्स्ट्रा देख रहा है कि उसको मंगल देख रहा है, एक, दो, तीन, चार, चौती दृष्टी गिर रहे है के तुपे, अब हम लेंगे मंगल के विगहर उठ देखा लेंगे, यह मंगल के गर, हमने उठा लिया, और कोई है, जो देख रहा है, और कोई है, अब हमें लगन चार्ट से लेनी हैं ना, यस, यस, लगन चार्ट से, यह दोनों में कंशीजन होता है, हाँ, उन्हें आपने होगा, तिरे तिरे जाएगा, पहले हम केतू का कर लेते एक बर, फिनिश, केतू को देखो, सैटन भी देख रहा है, टेंथ एस्पेक्ट से, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आट, नौ, दस, तो सैटन की भी नंबर लेगा, और हमने अल्रट लेगा, क्यों, क्योंकि वो सैटन की राशिम बैठा है, और कोई प्लैनेट अभी इनको नहीं देख रहा है, केतू को, अभी राहू का जो है, सन की लिए क्या है, हमने, नहीं रहा गया, सन के नहीं लिए, शायद, सन का क्या है, हाँ, पाच और दस, राइट, क्योंकि ये साथवी द किस्टी से देख रहा है सन एक दो पांच पांच मीसिंग हो लिया था जार आच शे साथ राइट यह एड हो गया दिख रहे कितने सारे हाउसे अक्टियूट हो गया हम अभी हम जिसको उसको वहां पर रख देंगे कॉपी करके यह राहू और कहा है राहू और कहीं नहीं केतू है यह केतू केतू बस हो गए अब यह हो गए हमारी सारी स्क्रिप्ट तयार हो अब मालूम पड़ा आपको यह नंबर कहां से आई है यह मालूम रहना चाहिए हमको ऐसे तो जरूरत नहीं यह पर मालूम रहना चाहिए क्योंकि वह आगे उसका इंपर्टन समझेगा हमको ठीक है अभी कैसे बनती है मैंने दिखा दिया अभी इसको पढ़ना कैसे ठीक है यह अभी हमारा स्टार्ट होता है यहां तक किसी को कु अभी पूछ लो है किसी को कोई डाउट नहीं चीक है ओके गुट मेरी आवाज क्लीर आ रही है न सबको ने सारे क्लेवर स्टेंट है यहां के सिंसे हो एक बार में समझ जाते हैं सब हाँ हमारे खास क्लास स्टार्ट होती है अभी से ठीक है अभी आएगा मज़ा कि प्रेडिक्शन देनी केसी है अभी प्रीन दिखरे है सबको येस येस तब ही यहां पे जो है ये जो सन है ये प्लैनेट है उसका नक्षत लौड है मून उसका दबलाड है जुपिटर ये एक हाइपोदेटिकल सिचुईशन लिया मैंने आपको एक्स्प्लैन करने का ठीक है अभी के पी की जो स्क्रिप्ट है वो तीन लेवल पे काम करती है पहला होता है सोर्स दूसरा होता है रिजल्ट और तीसरा होता है वो उस रिजल्ट का ठीक है अब अभी मान लो मून सेवन्थ हाउस एक्टिवट कर रहा है ठीक है यानि सेवन्थ हाउस का लॉड़ भी हो सकता है या फिर वहाँ बैड़ भी सकता है ठीक है अभी यहाँ पे सेवन नंबर आ गया स्तात नंबर किस चीज़ का है सेवन्थ हाउस अभी मान लो सन की महादशा चालू है किसी की सन की महादशा चालू है और सेवन्थ हाउज एक्टिवेट है तो क्या इस महादशा में शादी होगी येस ठीक है अभी मान लो ये साथ नंबर अगर यहां होता तो क्या शादी होगी ये नहीं हो गई यहां पर स्क्रिफ रिजल्ट जो है ना रिजल्ट के सामने अगर जो हाउज हो स्क्रिफ उसी के रिजल्ट हमको मिलेंगे सोर्स में नहीं मिलेंगे बस बस वही इवेंट हैपन होगी यहां पर हो तो होगी और यहां पर हो तो नहीं होगी परिणाम समझ रहे हो नब परिणाम जो है वो स्रीफ नक्षतर लौड यहां अगर नक्षतर लौड उस हाउस को सिगनिफाइ कर रहा है जिस हाउस की हमको जरुरत है तो ही वह इवेंट होगा नहीं तो वह इवेंट नहीं होगा ठीक है अभी यह फॉर एक्जामपल अभी कोई आया आपके पास उसकी सन की महादाशा चालूए उसका नक्षतर लौड साथ नंबर दे रहा है वो पूछ रहा है भई मेरी शादी होगी क्या आप हंड़ेड परसंट बोल तो शादी हो जाएगी अभी सन भी तो किसी कोई न कोई नंबर लेके बैटा होगा मान लो सन के पास नंबर तीन तो यह जो तीन है ना यह सोर्स बनेगा सोर्स बनेगा मतलब क्या है शादी तो होगी किसके माध्यम से होगी ओनलाइन यतिन नंबर के जो भी कारत तो है भाई बेहन सिब्लेंग के तुरू ऑनलाइन पोड मैट्रिमोनियन यस अच्छा मतलब लोस का सोर्स बनेगा उसके थू मतलब यस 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 परिणाम जो है एक मिर्ट परिणाम ये उत्पति कहां से होगी वो सोर्स बताएगा वो source बताएगा कि कौन है जो वो देरा है result ठीक है ये माध्यम बनेगा ये माध्यम बनेगा ये वाला घर third house अभी थोड़ा सगर हम दिमाग लगाए तो यहाँ पे sun भी है तो ये भी source बन सकता है मतलब क्या है father भी involved रह सकते हैं ठीक है father अगर try करे कि वही कोई mediator यानि उनके पैचान का कोई mediator अगर हो तो उसके माध्यम से शादी होगी तो माध्यसा के जो प्लैनेट है उनके कारत तक को को यूज करना है कर किया तो आपको और detailing मिलेगी न तो इस साबसे मतलब आपको पकड़ में आ रही आभी मान लो यहां पर होता नंबर चार तो क्या होता मधर के माध्यम से यहां पर होता ग्यारा तो क्या दोस्तों के माध्यम से यहां होता दस तो जो काम की जगा होती न वहां से कोई तो होगा रैट यहां पे नौ होगा तो क्या होगा फादर के माध्यम से तो जो सोर्स प्लैनेट है ना यह माध्यम बताएगा कि कौन है और नक्षत्र लॉड बताएगा कि रीजल्ट ठीक है यहां तक स्टोरी समझ में आई यह एक कोश्टन है अगर जो सन है उनका भी सेवन नंबर है मतलब सोर्स का और रिजल्स का दोनों का सेम नंबर है तो तो उस ताइम पे उस टाइम पे जनरली एक नंबर नहीं होता ना निमा जी दो तीन नंबर होता है अब मतलब जैसे इनके कोश्टन में अडिशन कराँ तो हम टीनों भी सन को ही पकड़ेंगे ठीक है अभी यहाँ पे हमने देखा कि वही शादी होगी क्या तो आपने बोला हाँ आप बोलोगे अभी इतनी जो फाइन प्रेडिक्शन है यह सिर्फ केपी में हो सकती है ठीक है और इतनी इजी ली यहाँ पे आपको कुछ लगाने की जरूरती नहीं है इजी ली अब आता ह है यहाँ पे सबसे आखरी वाला याने क्लाइमेक्स क्या होगा मूवी का ठीक है मूवी तो शुरू की पिता जी ने मतलब इनिशेट किया भई कई न कई ढूंड रहे रिष्टा जा रहे शादी हो गई अभी जो क्लाइमेक्स है वो सब लोड़ बताएगा ठीक है अभी मान बोलो यहाँ पे भी साथ नंबर है तो क्या शादी होगी हंड़ परसंट होगी ठीक है अभी मुझे बोलो सेवन नंबर के लिए सबसे हानिकारक नंबर कौन सा है खे चैंज है क्या अग्ले वाले फैस को नेगेक करता है ठीक है तो यहां पर अगर चे आया तो यहां पर क्या आगई प्रॉबलम शादी में च्परॉबलम अब इस पने में पास क्या हो था हुआ है 42 अगर नेगेट और बारह अगर इसके साथ एट थाउस भी जुड़ गया तो क्या होगा महा प्रवलम महा प्रवलम पीड़ पीड़ आ जाएगे उसके साथ में और उसका जो बेस्ट फ्रेंड है बारा ये भी आ गया है तो ये बंदा गया काम से शादी वो नहीं थी अभी मान लो की शादी की बात चल रही है ऐसा मान लो शादी की बात चल रही है और आपके पास ये इंसान आया है ठीक है तब आप क्या बोलोगे भाई बातचीत होगी देखना दिखाना हो जाएगा सब पसंद हो जाएगा सब अच्छ अच्छ हो जाएगा पर कुछ ना कुछ रीजन के वज़े से शादी तूड जाएगी आप उनको confidently बोल सकते हो कि भई ये शादी तूटने आली है मत करो पर ये भी मैं आपको बोलता हूँ कि वो कुछ नहीं करेंगे वो बोलेंगे क्या है ये चलते रहता है कुछ नहीं होता पर आपने बोलना ही है क्यों क्योंकि आगे ऐसा ही होना है वो फिर से आएंगे आपके पास रिपीट कस्टमर रिपीट कस्टमर आएगा वो बोले गए भाई आपने जैसे बोला था ना शादी तूड़ गई कुछ तो मालूम चल गया लड़का लड़की के बारे में कुछ लेन देन के वैसे है ना कुछ ना कुछ रिजन के वैसे तूड़ गया अब ये ये याड़ बारा इस दे मोस्ट डेंजरेस हाउस फॉर मैरेच अभी इसी जगा कोई बिजनेसमेन आपके पास आए तो स्टेवन थार्ष बिजनेस का भी है और उसका सबलोड अगर ये आड़ बारा दे रहा है और वो पूछ रहा है कि भाई मुझे बिजनेस डालना है क्या आप उसको बोलो कि क्या आप डाल सकते हो नई नई डाव पूरा मतलब पूरा ये हो जाएगा हो तो हो जाएगा हो ठीक है ये एकॉर्डिंग तो अमभाद अशा बताना है कि यो कुछ और तरीका है हाँ और है ना भी मतलब ये अभी मैं स्टेप बाई स्टेप आपको लेकी जा रहा हूँ पहले अच्छा पी स्क्रिप्ट पढ़ रहा है ना उसको हम अच्छे से भी देख ले अभी यहाँ पे आ गया साथ नंबर यहाँ पे आ गया गया ग्यारा नंबर कैसे रही की शादी प्रूच परे बहुत मज़ा आएगा कपल को कपल एंजॉय करेगा शादी के बाद यहाँ पे मान लो नाइन थाउस भी आ गया नाइन थाउस हमको पता है भाग्या का है तो भाग्या भी सपोर्ट कर रहा है शादी को अभी किसी के स्क्रिप्ट में सबलोड लेवल पे साथ ग्यारा नो हो तो आप क्या बोलोगे अगर वह पूकर रहे है भाई शादी करे की नहीं करे आप क्या बोलोगे करेवल जादी अच्छी रहे है तो यह जो है ना यह टेस्ट बताए गया जेसे होतास है circulate हमने मान लो कुछ बजार में से आम लाए आम तो ला लिए है ना यानि शादी तो हो गई पर घर पे देखा तो आम जो है वो पूरे सड़े होए निकले उसका जो टेस्ट है वो खराब निकला मतलब शादी तो हो गई पर उसका जो परिणाम उसका जो टेस्ट है वो क्या हो गया अगर 6-8-12 हो तो क्या हो गया खराब हो गया बोलो बोलो नमबर आप कोई भी तुछ पिर बी शादी तो होगी पर दिक्कत आएगी क्यों क्योंकि ग्यारा नमबर है विश फुल्फिल हो रही है विश फुल्फिल होड़ी है आपर शादी तो होगी पर शादी में स्ट्रेस भी रहेगा मतलब होता है ना कभी कभी शादी तो जम जाती है पर कुछ नाराजी हो जाती है कुछ लेने देने से है ना कुछ मतलब मन मुटा हो जाता है और अब रप सी शाधी हो जाती है difference of opinion रहेगा ची नंबर है तो अभी मुझे बोलो अगर च्छे और साथ हो तो क्या होगा अभी मान लो ये नंबर है तो क्या होगा जादी तो की डाइब वर्स हो सकता है, जादी मैं मान लो नेगेटिव नेगेटिव मैं हटा दो और छे और साथी है, तो अब इन दोनों की बनेगी नहीं होगी, शादी तो होगी इसकी बनेगी नहीं दुनों की चांद की तरह रहेगा कभी पुर्णीमा कभी हमावस मैं पर अभी क्लाइंट को हम ऐसा तो नहीं बोल सकते न कि वह मुझे मुझे 50-50 मत बोलो एक कुछ तो बोलो यही तो हमारा फिर लॉजिक है यहां पर कि वही वह बोलेगा वही करो भी मत भी करो ऐसा क्या बोल रहे हो कुछ एक करनी यह नहीं करनी वह बोलो उसकेस में दे सकते कि जूपिटर कहां पर बैठावा तो उसका वह ब्रॉग हो जाए है यस अभी मानलो जूपिटर है सेवन्त में तो क्या होगा स्ट्रेंथ किसको मिली सबसे ज्यादा आप क्या बोलोगे क्योंकि यह स्ट्रॉंगली स्टपोर्ट कर रहा है ठीक है आप बोलोगे हो जाएगी थोड़ा सा प्रॉब्लम हाई जाए पर हो जाएगी कुई टेंचन नहीं है आप चांत रहना आभी मान लो छे नंबर जूपिटर जो है वो 6,000 में बैठा है तो स्ट्रॉंग कौन हो गया क्या होगा शादी होगी या नहीं होगी नहीं होगी बोल देना नहीं होगी ठीक है पर इसके साथ हां यहां पर सान है तो मितलब में स्ट्रॉंट में ऐक हाउस लिए आए अगर राहू तो जैसे हमने बोला कि जो सबसे स्ट्रॉंग कुन सा है मान लो राउ के साथ आठ नंबर है पर जहां बैठा है वो सबसे स्ट्रॉंग होगा ना तो जनरली सोर्स जो है ना वो हमारे लिए वो कोई पूछता नहीं कि वह क्या माध्यम रहेगा क्लाइंट नहीं पूछे यह हमारे लिए एक एक एक्स्ट्रा एड़ ओन हम तो यही बोलेंगे वह शादी होगी या नहीं होगी है ना पर एक एड़ ऑन बोलके आप बोल सकते कि भई इनके माध्यम शुर्गे आप तो ट्राइक कर वह पादर को बोलो अपने दोस्तों वोस्तों को बोले ऐसा बोल सकते हो लगजार जाट में देखेंगे बाव चरीट भी देखेंगे कहां बैठा है तो बाव चाट में राव यह क्लियर हो गया है अभी हम एक बहुत सारे एक्जांपल लेंगे कोई टेंच्छल नहीं है क्य भी मान लो कोई लीडीज आपके पास आई है कि मुझे बच्चा कब होगा तो हमको कौन सा उस चाहिए बच्चे के लिए पिलाल फिफ्ट को ले लेते हैं हम स्टेफ बाए स्टेफ जाएंगे एक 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 अब फिफ्ट आउस एक्टिवेट हो गया है बच्चा होगा हो जाएगा आप बोलो हो जाएगा ठीक है अभी नीचे पांच नमबर बच्चा होगा अभी मान लो यहां पर आगया चार आठ और बारा क्या होगा क्या होगा यहां पर मिस्केरेज होगा बच्चा तो मतलब रेगनेंट तो हो जाएंगे पर आप इतना उनको रिफाइनली बोल सकते हो कि भई आप प्रेगनेंट तो होगे यह बोलना बहुत मुश्किल है एक तो बोलते कि भई होगा या नहीं होगा पर यहां आप क्या बोल रहे हो आप प्रेगनेंट तो हो जाओगे थोड़ा सा और डीप में बोल रहे हो पर इन दे एंड क्या है क्लाइमेक्स क्या है मूवी का एबोशन हो जाएगे तब उनको क्या सला देंगे अभी मत ट्राइ करो राइट है अभी मान लो यहां पे है पांच और ग्यारा क्या होगा हो जाएगा बढ़िया होगा और इसमें और एक पॉजिटिव हाउस जोड़ दे नाइन तो और भी अच्छा हो जाएगा राइट ये आप देखेगे अभी मान लो यहां पे चार और पाच दोनों आगए तो क्या होगा प्रोब्लम्स देखेगी चुपिटर गी प्रोब्लम्स आएगी हम पोजिशन तो देखेंगे पर प्रोब्लम्स फिर भी आएगी पर यहां पे फिफ्थ हाउस को सपोर्ट मिल रहा है तो इंदेंड क्या होगा हो जाएगा हो जाएगा कुछ तो कॉम्प्लिकेशन आएगे पर हो जाएगा ठीक है पर अगर यहां पे आट और बारा आगा तो क्या होगा आगर पर डोब्लम्स नहीं होगा हो जो किरी नेगेटीज हो स्टादा होगा यहस एक बंदा क्या कैसे संभालेगा यह इस केस में क्या होगा इस के बेज़ नहीं होगा बच्चा अगर यहीं केस में कर फिफ्थ हाऊस प्लैनेट बैठा है तब भी सेम रिजट रहेगा कि चींज होगा फिफ्थ हाउस में भी अगर बैटा है तो भी नहीं होगा क्यों क्योंकि यह डेडली हाउस उसके साथ अटेच हो गए ज्यादा नेगेटी हो गया अभी मान लो यहां पे आ गए दो खूबसूरु से गर आप क्या करोगे आप बोलो हो जाएगा सी सेक्षिंग कितरो कैसे होगा दोनों आरे नंबर पॉजटेव नगेटी है जीत किसकी होगे यहां पे ऐसे सिचुएशन आएगे आपके सामने बहुत बार मान लो नीचे जुपिटर के जगा राहु है मान लो जुपिटर के जगा राहु है और इतने सारे नंबर आ गए तब आप मुझे याद करो गया आप क्या करें यह तो धरम संकड में गिर गया है इसका जो पॉजिटिव हाउस है उसमें वो प्लैनेट अगर बैठा है तो पॉजिटिव है कि प्रॉब्लेम आएं गेलेकि में हो जाएगा तो जनरली क्या है न कि यहाँ पे दोनों हमसे सारे पॉजिटिव और नेगेटिव ठीक है ऐसे केस में यह क्या होगा टाय होगा तैयो हो गही तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे प्रश्न कुंडली करें इसको ऊई छोड़ देंगे और प्रश्न कुंडली करेंगे वो अपना अंसर देगी और वो एक्कुरेट आंसर देगी परफेक्ट आंसर देगी तो जब بھی ऐसे situation आए कि आप आटक जाओ आपको नहीं समझारा कि वह अब क्या बोले तब आप क्या करेंगे प्रश्ण कुंडली का यूज़ करेंगे क्योंकि ऐसी सिचुएशन आती ही आती है आती ही आती है शादी के केस में भी मान लो यहाँ पे साथ है यहाँ पे आगए साथ दो ग्यारा यहाँ पे आगए 6, 8, 12 क्या अंसर दो गया यह तो टाई हो गई तो ऐसे केस में हम प्रश्ण कुंडली करेंगे ठीक है अब ही हम देखते है कि भई कोई आया है हमारे लिए कि भई मेरा जो है वो इंटर्व्यू है वीजा के लिए तो वो क्लियर होगा या नहीं होगा अब ही इंटर्व्यू के लिए कौन सा उज़े इंटर्व्यों गए वीजा हो गया कौन सा उज़े थर्ड हॉस थर्ड हॉस ठीक है यहां पे भी आ गया थर्ड वीजा मिलेगा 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 मान लो यहां पे तीन और ग्यारा और यह कोई इंटर्विव है यह बंदा गया इंटर्विव के लिए इसका इंटर्विव कैसा जाएगा अच्छा जाएगा बढ़िया जाएगा ठीक है अभी मान लो यहां पे आका आठ इंटर्विव कैसा जाएगा इंटर्विव पात होगा नहीं होगा प्रॉब्लम आएगी पर इंटर्विव क्लियर हो जाएगा क्यों कि तीन नंबर का सपोर्ट आ रहा है यहां पे अगर अभी तीन नंबर को कोन हानी करेगा दो नंबर यह अगर आएगा और वो पूछ रहा है भाई मेरा इंटर्विव क्लियर होगा या नहीं होगा आप क्या बोलोगे नहीं होगा इंटर्विव क्लियर नहीं होगा वीजा भी नहीं मिलेगा अभी क्या करें अभी उसमें बारा भी आ तो आप क्या बोलेगे भाई तो जाई मत गर से ही मत निकल कूछ फाइदा नहीं है बारा बच जाएंगा ठीक है लग जई लग रह यह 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 फट पना भी सद्स अरगा है कोई बोल रहा है भई मेरा आने वाली जो दशा है वो सन की है जो स्टार्ट होगे अगले माईने से तो उस दशा में क्या मुझे फाइनेंशली मैं ग्रोव करूंगा ऐसा को कुश्यन है अभी आपने देखी सन की स्क्रिप्ट सन में नंबर दे रहा है दो छे दस ग्यारा आप क्या बोलोगे डबा के पैसा कमाओ गया यह हो गया थोड़ा पैसा यह हो गया उससे भी ज्यादा और ये होगया मतलब बस शप्पर फाड़ा जितने नंबर्स जूडते जाएंगे उतना उसका पैसा बढ़ेगा क्या बोले आपने अब जो आएगा वो फिलाल तो अभी मैं आपको पॉजिटिव दिखा रहा हूं तो रहे नेगेटिव भी आएंगे हम क्योंकि नेगेटिव आएंगे हमारे पास पॉजिटिव वाले कम आएंगे ठीक है अभी मान लो यहां पे आ गया पाँच आठ और बारा इस केस में क्या हो गया कि भाई बिजनेस में हो अभी यह मान लो यहां पे आया साथ नंबर यह मान लो पाँच नंबर तो पैसा यहां पे दिख रहा है खूब पैसा माद्यम क्या बन रहा है फिफ्ट आउस यानि क्या हो गया लोट्री शेर मार्केट इससे जो है दबा के पैसा आएगा पर इन द एंड क्लैमेक्स क्या होगा डूब जाएगा पूरा डूब जाएगा कुछ नहीं बचेगा यह कैसे होगा मान लो तीन मैने उसने खूब कमाए और चोथे मैने में जितने भी कमाए वो सारे लगाए और सारे के सारे चले गए इतना डीटेल में दूसरे इसमें आप नहीं बोल सकते यह पूरा फिर से साँचाई है नि अबी कोई बंदा आया है आपके पास कि मेरी सन की जो माध अशा है वो financially मैं उसमें grow करूँगा या नहीं करूँगा यह उसका question है आपने देखा कि भाई जो उसका नक्षेतर Lord है वो 2, 6, 10, 11 यह number दे रहे हैं 2 अपना हो गाए finance 6 भी हो गाए finance का payment customer से annually payment क्या होता है 6,000 11,000 हमारा क्या है gains और 10,000 हमारा है profession ठीक है तो यह number जब आता है ना 2, 6, 10, 11 यानि जबरदस्ट पैसा result क्या आ रहा है पैसा उसके पास आएगा और माद्यम क्या बन रहा है 5th house यानि share market भी हो सकता है lottery भी लग सकती है पर in the end जो climax हम बोलते है वो climax क्या होगा यहां पर 5th house जो है वो 6th को negative कर रहा है yes 8th house पीडा का है 12th house loss का है यानि जो भी कमा है सारा का सारा loss हो गया yes पैस्ता तो आएगा पर हाथ में कुछ नहीं बचेगा आप 100 ने 200 परसंट उसको बोल सकते हैं कि भाई कुछ नहीं आना पर वो क्या करेगा वो हसेगा इसको क्या मालूम मेरे जेब में कितना पैसा है और आप उस पर हस लोगे कि इसको क्या मालूम विच्छर एक साथ आगे क्या होने आना है ठीक है तो घूम फिर के आपके पास आणने आला है कि वही आपने सही बोला था तब तो मेरे पास पैसा आया था पर मैंने इग्नोर किया और आज मेरे पास कुछ भी नहीं है इसको आप कुछ तला दे सकते हो इसको इन्वेस्ट्मेंट करवा सकते है या मैनिट्फरी में भी लगा सकते है इसका पैसा अगर आट वारा को यूज कर लगा तो इसको इश्यू नहीं आयेगा नई इस में से कोजी भी नहीं इसको देखो इसको पैसा आने में कोई दिक्कत नहीं है इसका पैसा टिकने में दिक्कत है प्लानेट ने क्या डिसाइड किया है भाई कि इसके आकाउंड में हमको 0 रुपीज रखना in the end मान लो सुबह दो-तिन दिन के लिए हम रखेंगे पर इन दे इंड हम इसका साफ कर लेंगे ठीक है ये प्लैनेटस ने डिसाइड करके बैड़े गड़े मदर की नाम पे नहीं जिस दिन पैसा आया ठीक है उसी दिन उसको निकाल के कहीं और डाल दिया है अब उसको लालज क्या लगेगी कि भई मैं जो पैसा मैंने जो पाच लाग रूपे जो कमाएं ये मुझे फिर से लगाना है उसको आप क्या बोलो कि भई मत लगाओ मान लो उसने पाच लाग इन्वेस्ट किये ठीक है उस पाच लाग के दस लाग हो गए में या फिर किसी के अकॉंट में डाल दो और बच्चे जो पाच लाके आप फिर से इन्वेस्ट करो फिर से कमाओ फिर से डाल दो अकॉंट में नहीं रखना है अकॉंट में क्या रखना है जीरो क्योंकि प्लैनेट्स को करना है जीरो तो हम प्लैनेट्स के इसाब से चलेंगे समझ में आ रही ये बात अब मान लो यहां पे आया है पाच आठ बारा ये विक्ति पूछ रहा है भे मैं बिजनेस करो या ने करो आप क्या बोलोगे इसका फाइनश सबसे पहले तो ये बोलो कि इसका फाइनश लग कैसार है आपको मान लो मेरी ये दशा है सन की चांदो मेरी नो को किसी और की दशा है और उसकी दशा में पाच आड़ बारा एक्टिट हो गए ठीक है तो क्या लगता है कि भई यह व्यक्ति के पास यह आपके पास आया एक लाइंट ठीक है आया मस्त मर्शिडी से उतर के सूटूट पैन के आईफोन रखा है टेबल पे और दिखा रहे हैं आपकी कुंडली और बोल रहे हैं कि देखो कैसा है आप क्या बोलोगे बेंकरप्ट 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 पांच आठ नहीं नहीं पांच आठ बारा यह जो कॉंडिनेशन है यह बेंकरप्टी का कॉंडिनेशन है उतको बोलना भाई तु यह जो उदार लेके शोशा कर रहा है न असलियत में आपकी जेव में कुछी भी नहीं है आप उतको मतलब चैलेंज के साथ बोल सकते हूँ कि भाई तेरे पास कुछी भी नहीं है कॉंफिडेंटली बोल सकते हो उतको अब स्टोरी में स्ट्विस्ट अब क्या होगा क्या बोला आपने मतलब पहले तो हमने बोला पाच आठ बारा तो बैंक कर रख तो फिर ये दो मतलब जूपिटर के नंबर है दो दस ग्यारा तो मतलब लॉन से वो दिखा वैसे उसमें उसमें इसको गें मिले अब हम क्या बोल रहें टेस्ट टेस्ट कैसा अच्छा या बुरा है अच्छा है बढ़ी आए तो इन दे इंड इसके पास पैसा आना या नहीं आना है ये पाच आड़ बारा से ही इसको भूट सारा जो पैसा वो आना इसको देखो पाच आड़ बारा मसाज पार्लर का भी है येस है ना तो अगर ये मसाज पार्लर या फिर इल्लीगल वर्क बहुत सारे वो करके ये पैसा कमाएगा दबा क्या आप उसको बोल सकते कि भाई आप क्या कर रहे हो सुमड़ी सुमड़ी में वो देखके शौक हो जाएगा आपको शौक हो जाएगा ये लिटरली मैंने देखा ये वो बोले कर इसको कैसे मालो कि मैं मसाज पार्लर खोला खोल के बैटा हूं मुंबई में अब इसमें फ्लेवर आप एड़ कर सकते प्लैनेट्स की भी ठीक है ना वह अब आप अलग-अलग सिच्वेशन पर अलग-अलग टाइप से आप कर सकते हो अब कोड़ी मान लो यहां पर आगया राहू राहू अपने को पता है सकता है तो कहां से आएगा कहां से आएगा सकता से आएगा इलिगल काम लॉट्री इन सारे चीजों से आएगा अभी मान लो यहां पर आगया मंगल तो क्या बोलोगी यह प्रॉपर्टी का ला बजारी मंगल हो यह वीनस हो तो मसाच पार्लर बोल सकते हो क्योंकि मंगल बाड़ी का है तो ऐसे आप फ्लेवर उसको अड़ कर सकते हो आपने अपने हिसाब से ठीक है इसलिए मैंने आपको कारक तत्वा जो है वो इतने याद कर रहा है थे बार बार अब मान लो कोई लड़का आपके पास आया कि मेरे एजुकेशन खतम हो गई है अब मुझे जॉब लगीगी यह उसका क्वेश्चन है आपने देखा कि सन की माद अशा है और सन में ये नमबर आ रहे है फिलाल मान लो नीचे का देखो ही मत जॉब लगीगी नहीं लगीगी जैश्र जी जॉब लगीगी क्या नहीं लगीगी जैश्र नहीं लगीगी आप बोल देना भई अभी तो नहीं लगीगी तो कब लगीगी वह हम जब टाइमिंग ऑफ इवेंट देखेंगे ना तब हम उसको बोलेंगे कि भी जॉब कब लगेगी राइट अभी यहां पे मान लो है यह नंबर और ग्यारा जॉब लगेगी और कोन है हमारे इसमें जिया जी जिया जी है ऑनलाइन जिया जी किरतन जी जी सर लगेगी जॉब लगेगी हाँ यस हंड़र परसंट लगेगी आप बोल देना लग जाएगे ठीक है अभी मान लो यहां पे आगया 5 और 8 और 12 अब क्या होगा नहीं लगेगे, लगना ही नहीं है और अगर मान्दो यह यह आल्डेडि जॉब पे हैं इनसान चीक है और उसको आरी यह दिक्कत है और आप बोल रही कि भैं मुझे बहुत प्रॉब्लम आरी है आप चेक करके बोलो क्या है माजरह आपने यही नंबर देखे 6-11, नीचे 5-8-12 आप क्या बोलोगे भाई आपको जॉब से जो है वो टर्मिनेट कर देंगे नहीं रखेंगे जॉब पे, आप जल्दी से अल्टरनेटलिटली कुछ तो ढूंडो या फिर इसको उपाय भी देंगे हम आगे चलके, पर फिलाल केस में यहाँ पे क्या दिख रहा है कि वह जॉब हाथ से जाएगी ठीक है? यह अभी हम देखते हैं थोड़ा सा बीमारी के बारे में ठीक है थोड़ा सा ही देखेंगे, ज्यादा नहीं देखेंगे अभी यहाँ पे आ गया है छे नमबर क्या वेक्टि बीमार होगा? यह यह ही के है, यह क्यों हो रहा है यहाँ पे मार से और शिक्स नमबर है, पर मान लो यहाँ पे होगा मून क्या यह बीमार होगा? mentally डाउन रहे है जेनरल यह रहेगा ने, क्योंकि बॉड़ी क्या हाउस कौन सा है? वास्टि अब यह बीमार होगा? ने, यह बॉड़ी इनवार होगे हैं यहाँ पे? ये वाड़ी इनवार होगे हैं यहाँ तू बॉड़ी क्या होगई? बीमार होगे? बीमारी केसी है छोटी मूटी है ज्यादा कुछ बड़ी नहीं छोटी मूटी सर्दी खासी दुकाम ज्यादा परिशान ही नहीं होगी अब यहां पर आगए एट डेंजरस हाउस अब बीमारी क्या होगी पेनफुल होगी क्रॉनिक होगी बीमारी ठीक है अब मान लो यहां पर आगया बारवा भी अब क्या होगा बाड़ी जो है बीमार होगी बीमारी जो है वो क्रॉनिक होगी और यह बंदा हॉस्पिटलाइज भी हो जाएगा ठीक है एट थाूस सर्जरी का भी है तो जब यह ऐसे नमबर आएंगे तो सर्जरी होगी यह नहीं होगी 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 होजाए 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 अब मान लो हीलिंग हाउस कुन सा है पिफट हाउस पिफट हाउस राइट अभी ये बंदा मान लो यहां पे एक छे आड़ बारा है नीचे पाँच है तो ये बीमार तो होगा पर ये हील भी हो जाएगा ठीक है रिकाउर हो जाएगा ठीक है इसको रिकाउर भी नहीं बोलेंगी इसको हीलिंग मिलेगी क्योंकि 11 धाउस जो है वो फास्ट रिकाउरी का है इसके साथ में अगर ग्यारवा जुड़ गया तो क्या होगा बीमार तो हो जाएगा ये पर ये पूरी तरह से ठीक होके बाहर आ जाएगा अब इसमें मान लो नौ भी आ गया गौड ग्रेस डिवाइन ग्रेस तो डिवाइन ग्रेस से अच्छे से हील होके प्रॉपर फास्ट रिकाउरी करके घर पे आ जाएगा कोई पूच रहा है वे मेरे रिलेटिव बीमार है क्या लगता है ठीक होगे या नहीं होगे आप बोलोगे हाँ बीमारी तो है पर पूरी तरह से ठीक होगे एकदम तन दुरूस्त होगे वापस आएंगे ठीक है अब स्टोरी हमेशा अच्छी तो नहीं होती हमेशा अब मान लो यहाँ पे है फोर्थ हाउस क्या हीलिंग होगी नो नहीं होगी यहाँ पे आ गया दस क्या फास्ट रिकौरी होगी नहीं होगी नहीं हो यहां पे आ गया 12 और खराब हो गया और भी खराब हो गया अब यह विक्ति क्या होगा बेड़ पे पड़ा रहेगा यह ठीक नहीं होगा जल्दी से ठीक है अभी किस बारे में देखे बोलो आपको सबसे ज़्यादा कौन से क्वेश्चन साते उनका लेंगे हम ताकि थोड़ा सा तो आप चालू कर दो अपने दुकान पाहिशाट पाइसस पाइसााट पाहिशाट पीन नीमारी पेशे 具 पर फिर और करेंशन पेशा तो दीखा न पेश थो निश्याशब्टलि न न होगा लव मारेज पिर फोरें पेस्टिल न जहाने का बाव ताल्पर लव मिरेज हाद सगे ना हमारे यहां इतने नहीं होते हैं महारष्टों में हमारे तो बहुत हैं यह अच्छा टॉपिक है लव मैरेज के बारे में अभी देखते हम ठीक है अभी लव के लिए कौन सा हूज है पांच फिफ्स ता हूज शादी का कौन सा है इच्छा पूर्ती का कौन सा है गयारा अभी कोई आ रहा है भई मुझे लव मैरेज करनी है क्या लगता है आपको लव मैरेज है मेरे इसमें आप क्या बोलो निमा जी यह यह और कौन से प्लैनेट जेनरली सपोर्ड करते है लव मैरेज को देखो स्ट्रॉंग मार्स ठीक है मान लो कहीं पे भी मार्स हा रहा हो सोर्स पे और रिजल्ट पे ठीक है उसके बाद में वीनस किसका है प्रेम का है लव का है राइट राहू पागल पन अपसेशन राइट तो मान लो अगर मून की जगा राहू हो क्या लगता आपको लव मेर्ज होगी येश राइट और नीचे भी दे रहा है पांच साथ ग्यारा तो होगे बल्ले बल्ले बड़ी ऐसी होगी कोई रोकेगा नहीं कोई टोकेगा नहीं कुछ फैमिले में कोई प्रॉब्लम नहीं खुशी खुशी शादी हो जाएगी ठीक है तो शादी टीकेगी की नहीं हाँ अभी टीकेगी नहीं वो ही तो खास बात है अभी यहाँ पे आगया चार यहाँ पे आगया आठ यहाँ पे आगया बारा अब क्या होगा पहली डिवोस अशिश बैर डायरेक्ट डियोस पे पहुंच जा रहे हैं कुछ भी हो डियोस कुछ भी हो डियोस भाई क्लाइन्ट को रेमीडी भी देना है अपने को आशिष यह डियोर से इतना प्यार कियों है तुछ चार है तो मतलब शादी के लिए तो मतलब फॉजिटीव है चार है तो लव के लिए पॉजिटीव है नेगेटीव है तो इस केस में क्या होगा उसको क्या बोलोगे आप कि भाई ब्रेक अप हो जाएगा शादीवादी तो दूर की बात है ब्रेक अप हो जाएगा आपका दूसरी डूंड़ो आपके नशिब में कोई और है यह नहीं है आपके नशिब में चन्नावी लिखा हुआ है तो उसके साथ भी यही होगा यही कैसड़ बज़ीगी यहां पर आप क्या बोलोगे भई बात जो है न वो शादी तक पहुँच जाएगे पर इन देन तूड़ जाएगे अभी यहां पर साथ नहीं हो ग्यारा हो तो शादी तक पहुचेगी बात पहुचेगी कैसे पहुचेगी पहुचेगी लव है पर मैरेज है क्या इस लव है पर अभी मानलो लव है और मैरेज भी है तो बात शादी तक पहुचेगी लव है पर मैरेज ही नहीं है तो बात भी नहीं जाएगी शादी तक आ रहा है द्यान में इतना इतना सटी का आप बोल सकते थे पहले नहीं अब कॉन्फिडेंटली बोल सकते जब ऐसे नंबर आएंगे आप कॉन्फिडेंटली उसको बोल सकते कि भाई नहीं होगी ब्रिक अप हो जाएगा ठीके और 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 कौन सा बोलो निमा जी और कौन सा देगना है वो भी आज तर बच्चों का बहुत कुशन रहता है गुजरात में एक ही जल्दी या तो शादी या तो फॉरेंट जैस शादी या फिर फॉरेंट ठीक है अब मज़ा आ रहा है इसमें भी हाँ लेकिन एक मतलब दावट है महादशा ही देखते हैं फिर महादशा में क्या तीन-तीन मैने चार मैने वो इंतर देशा आती तो उनके नंबर भी हमें एड़न करने है थी हाँ अभी आगे है ना हम स्टेप बाइस टेप जाएंगे अभी हम अभी हम स्क्रिप्ट कैसे पढ़नी वो देख रही है और जब हम टाइमिंग ओफ इवेंट देखेंगे ना तब हम देखेंगे वही कब होगा कब तक होगा कैसे होगा हो टाइमिंग ओफ इवेंट में अभी स्रिफ हमको पढ़ना कैसे वो देखना है कि वही इसको पढ़ना सा कौन सा हूस है औरहएंreal double Haha right generally 12 पकड़ते एक ख और seven को पकड़ेंगे थीगा मान्लो इसके सब सेवन आ गया ना तो आसउमानलो और प्राउंगा ठीक है् अभी mm06h foreign का अभिर यहां पिर आगये 12 Towns foreign जाएगा गा जाएगा ही जाएगा ठीक है अभी मान लो वो पूछ रहा है कि भाई फॉरण जाके मेरे को finance में gains होगे क्या मैं कुछ कमाऊंगा वाँ पे तो कौन से नंबर लगेंगे अपने को दो ग्यारा आप क्या बोलो के भाई तु जल्ली जा फॉरण बहुत पैसा है वाँ पे तेरे लिए बहुत जादा पैसा है राइट अभी मान लो यहां पे आ गया ग्यारा क्या फॉरण जाएगा अगर स्रिफ ग्यारा होतो स्रिफ ग्यारा होतो नहीं जाएगा पूरा हो जाएगा मतलब इस पूरी format is complete हो जाएगी सब जाएगा इन दे एंड कुछ न कुछ तो problem आ जाएगी पर अगर इसके साथ में बारा हो तो प्रब्लम आएगी बट हो जाएगा हो जाएगा रइट अभी बारा की जगा आँ नीचे वो तो ग्यारा बारा को समझ आया कोई पास थे आठ ऐसे कोई नंबर वो तो फिर में येस येस हुई हुई आरे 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 निमा जी का काम फास्ट है बहुत अभी मान लो आठ आ गया तो और क्या हो गया मतलब रायता और फैल गया तो क्या जाएगा ये येस नहीं जा पाएगा और कौन से नंबर देखना है अपने को निमा जी बोलो मैंने इस सम्बूला कि गया नंबर दो वह समझाता है कि प्राइश को नेगेट करता है तो इस काह गया कि जाहने नंबर वोगिस्ट आइं हा वोलो इदर दो नंबर आ गया है जो इस पे चे आंप परमly आ सकता है प्रब्ल्म जा नंबर भी आ सकाहuki अगर नीचीे चार हो तो 11, 8 और 4 उससे क्या होगा इदर 2 हो तो प्रॉब्लम आएगा 2 हो तो Q 2 Q 2 Q ऐसे मतलब 2 से Q प्रॉब्लम आएगा तो ये 3 को नगेट करेगा ना तो इसके उसमें ही प्रॉब्लम आएगी 3 का क्या है Short Trouble नहीं वीजा होगे डोकुमेंटेशन वीजा नहीं नहीं यहां पे 3 ही नहीं न तो कोई इशू नहीं आएगा गर लास्ट में 5 और 8 है वहां पे यहां पे राओ में जुपिटर नहीं जुपिटर नहीं 5 एट देखो 5 का और 12 का कोई कनेक्शन है क्या कुछ भी नहीं है और 8 हो तो प्रोब्लम आएगी पर चार में वीजा यह डोकुमेंटेशन में नहीं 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 और चार में नीटीव हाउस का रहता है देखो अभी देखो यहां पे 12 हाउस आगया यानि फॉरण इवेंट हो जाएगा नीचे नीचे जो है यहां पे सरिफ प्रोब्लम दिखा रहा है पर नेगेशन आ रहा है क्या कुछ नेगेशन नहीं जाएगा प्रोब्लम तो आएगी पर फॉरण चला जाएगा बाहर चलाएगा पर वहाँ थोड़ी बहुत दिखा जाएगा अधी मान लो यहां पे ऐसे नंबर आ गए जिसका कोई लेना दी नहीं नहीं 12 हाउस से जैसे कौन सी हो गए मान लो पाँच हो गया या फिर ऐसे मान लो चार हो गया ठीक है ऐसे होज़े से तो यह ना यस बोल रहा है ना नो बोल रहा है तो यह क्या हो गया न्यूटरल हो गया मतलब यह बोल रहा है वह तुमको जो करना करो मैं कुछ judgment ने तोंगा मैं neutral हो तो ये जाएगा फॉरण जाएगा 100% जाएगा ठीक है पर ये बोल रहे हैं मुझे neutral नहीं रहना है मैं नहीं जाने दूँगा तो जाएगा क्या नहीं जाएगा पर ये बोल रहे हैं मैं तो support करूँगा आप जाओ तो जा पाएगा मैं है उसको हिए नाँ आखे दूशूर ठीक है तो ये नेक्ट्रल मुझा खे रह सकता है येस भी बोल सकता है नहीं जाकता है ये जो है ये हमारे घर के हैए पापा यानडी सब कर बोलते हैं वह हां या ना हिन् 2 definito आगे मेरे क्या बीवाल।ऑ उसको क्या करता है अभी मान लो फॉर एक्जम्पल कोई पूछ रहा है भाई मेरे पास बहुत पैसे आ गए है ठीक है क्या मुझे वो पैसे प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहिए क्या बोलो कि आप क्या लगता है इन्वेस्ट करना चाहिए इसको क्या लगता है इन्वेस्ट करना चाहिए लेकिन फॉर इन्वेस्ट में या फिर आउट जो उसका घर से दूर क्यों प्रॉपर्टी का सोर्स बन रहा है लेकिन रिजल्ट बार अच्छा नहीं आए रिजल्ट ही नहीं आएगा बारवा दे रहा है बारा इन्वेस्टमेंट का हो गया 4,000 property का हो गया Source क्या बन रहा है investment का Property जो taste invest करने के बाद क्या वो investment fruitful होगी यानि पैसा आएगा क्या क्या लगता है आपको पैसा आएगा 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 निमा जी येश तो आप क्या बोल सकते हो भई कर दो property में invest कोई tension नहीं है जब तक सन की मार अशा है आप करो अब यहां प्यारा है पाँच और आठ आप करना चाहिए इसको इन्वेस्टमेंट नहीं नहीं करना चाहिए तो आप क्या बोलोगी मत करो इन्वेस्टमेंट कुछ फायदा नहीं होगा ठीक है समझ में आ रहा है थोड़ा थोड़ा आगे हम बहुत एक्जामपल लेने आ ले आगे बहुत एक्जामपल लेंगे पर अभी तक के लिए आपको समझ में आ रहा है आ रहा है अच्छा जैसे यह फारेन का था है नक्ष्यतर लॉड में बारा बारा दे रहा है ठीक है एनिल में और सब लॉड में ग्यारा दे रहा है तो वो किसमें बहार तो जाएगा पड़ वहां पे इसू आएगा पिर ऐसा कह सकते हैं कि वो जाही नहीं पाएगा अगर वह वह पर बारा दे रहा है और सब लॉट ग्यारा दे रहा है तो वैसे के इसमें तो आगया की हाँ बाहर जा ज़ता है यह फार छला गया है लेकिन वह आ जाकर सर्वाइव नहीं कर पाएगा वापिस आ जाएगा ऐसा नहीं ऐसा नहीं होगो कुछ क्योंकि यहां पर नेगेटिव कुछ भी नहीं आ रहे ना 11th 12th को नेगेट करता है ना गर रहे है पर इतने उसके साथ इतने नेगेटिव हाँ अभी मान लो आड भी जुड़ गया वहां पर तो प्रॉब्लम बढ़ जाएगा किस ले जाएगा पढ़ाई के लिए भी जा सकते मान लो यहां सन के जगह अगर जुपिटर हो पढ़ाई के लिए जाएगा ठीक है तो यह जो इना भी जितने आप कुंडली करोगे उतना वो क्लियर होगा ठीक है अभी शादी का देखते है ठीक कोई कपल आया आपके पास नया नया कि भाई यह जो दशा यह में हमारे लिए कैसी है ठीक है तो क्या-क्या नंबर से यह अच्छी शादी के लिए बोलो आप अगर पर सो तो इशादी के लिए टू सेवन एलेवन और और कोई है नाइन इंपोर्टन्ट सबसे इंपोर्टन्ट नाइन से भी इंपोर्टन्ट अगर होगा तो यह प्रेम होगा है खुशी कुशी रहेंगे बहुत प्यार रहेंगा एक दूसरे में अध्याइब्वन ने तो क्या है दोस्त जैसे रहेंगे यह उते ना कोई कोई कपल होते दोस्त जैसे रहते हैं रइट् तो सबते इंपोर्टन्ट कौन से नंबर होगा यहां पर साथ ग्यारा और पाच और यह सेकेंडरी नंबर है दो और नौ यह मतलब सपोर्ट के लिए ठीक है अभी मानलो यहां पर यह नंबर हो तो क्या लगता अपर क्या होगा क्या लगता आपको क्या होगा कैसी रहेगी मैरिड लाइफ में प्यार ही नहीं रहुआ साथ में तो रहेंगे पर वो बोलते हैं एक दूसरे के साथ प्रेम नहीं रहेगा लवलेस कपल राइट राइट यह अभी यह नंबर है सबसे थोड़ा थोड़ा ने अच्छा खासा हानी का रख शादी के लिए क्यों बोलो साथी में थोड़ा आवतलब इगो एडोल इगो इगो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है रिलेशेंशिप नहीं इगो रहेगा प्यार भी नहीं रहेगा ठीक है जगडे का कौन सा गर है अब क्या होगा जगडा भी होगा इगो ख्लैशेज भी होगे प्यार भी नहीं रहेगा अब आगा गुंडा होगा अब क्या होगा प्या जगडा बेव जाए प्रॉप्लम रही कुछ तांग कुछ त्रेस हाइज हाइज रहेगा रिलेशेंशिप में स्ट्रेस्फुल रिलेशन रहेगा अफेर भी हो सकते हैं नहीं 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 अभी नहीं पांच नंबर नहीं इसमें ओके अफेर बोले तो पांच नंबर हमेशे ध्यान में आना चाहिए हाँ अभी स्ट्रेस आगे रिलेशन शिप में रिलेशन शिप में प्यार भी नहीं इगो क्लैशेस चगडे स्ट्रेस अभी इस पे और थोड़ा सा टॉपिंग्स टॉपिंग चीज यह क्या है सप्रेशन टॉपिंग्स क्या है सप्रेशन आइसोलेशन अलग-अलग रहना क्या लगता है मैरिड लाइफ कैसी रही साथ होने पर भी साच नहीं आप क्या बोलोगे उसको क्या बोलोगी भाई यह से चलोगे शादी तो हो गए उसके भी तो फिर शादी हो गई है आप कैसे किल रही हो बताना अब तो बस भागवान का नाम लो ठीक है शांत रो कुछ मत बोलो यह ना शांती से रो क्योंकि भाई यह योग तो लेकर बढ़ गए अभी जब तक सन की महा दशा है ठीक है तब तक क्या होगा प्रॉब्लम आएगी रइट अभी मान लो उसके बाद में दशा चेंज हो गई ठीक है और उसका नक्षत्र लॉड है मान लो वीनस और वो नंबर दे रहा है पाच साथ ग्यारा अब क्या होगा किससे प्यार हो जाएगा है ना वही कपल जो जगड रहा था जिसमें इगो क्लैशिस थे जो अलग अलग सो रहे थे क्यों क्योंकि ट्वैल्थ आउस था तो सप्रेड भी हो गए कभी मम्मी के घर कभी पपा के घर चलते रहता हो आब वह घर वाले भी शोग हो जाएगे रही क्या हो गई एकदम से प्यार जाग गया यह कैसे हो गया तो अगर आप पास है क्लाइंट आप ऐसा सिच्विशन चल रही और स्पन की दाश्या भी मालों चाहिने और रहे और वो बोल रहे कि हमको डिवोस लेना है तो आप क्या बोलोगे थोड़ी दिन रुखो थोड़ी शांती रखो आने अला टाइम अच्छा है थोड़ी देर और रुख जा हाँ तुम्हारा टाइम आएगा थोड़ी देर और एरगे वो बोलेगी ने मैं तो उसका मूँ भी नहीं देखना चाहती अरे तो आप बोलोगे भाई वो सब ठीक है थोड़ा रुख तुम्हारे मन जैसा होगा और ऐसा होता है यह बास लगा जैसो जाब तो मानलो अभी शादी के टाइम यह दशा चल रही तो क्या है मस्त प्यार वार चल रहा है रोमांस चल रहा है सब घूम रहे घाम रहे और एकदम से आगई वही यह दशा जुपिटर क और यह नुबर एकटिट हो गए क्या बोलते है रहे वही नजर लग गई और एट ठाव जो है ना एट ठाव शक्का भी है ठीक है शक्का भी है तो शक्की नेचर हो जाएगा ऐसे कुछ भी नहीं होगा पर शक्क करेगा अभी मान लोग स्कूर्स में है यहां पर आ गया समझो दस नमबर यह फिर आ गया दो नमबर तो स्कूर्स कौन बन रहा है यह जो लड़ाई जगडे का जो कारण है वो कारण क्या बन रहा है आपर पैसा भी बोल सकते हैं अब फाइनस की वज़े से भी जगड़ा उसकता है और ज्यादा फाइनस ज्यादा फाइनस की वज़े से क्यों कि जूपिटर है जूपिटर फाइनस का भी कारण ठीक है तो आपको थोड़ा सा और क्लियरिटी मिल जाती प्लैनेट्स का अगर आप फ्लेवर उसक्त में एड़ाउन कि महादेश्त में बैष्य एक की नमबर नहीं होता है तेन लगे सेथे भी उते हैं हां तो बोला न मैं अभी मानलो यहां पर दो है जहां बैठा बैठा ना उसको आप ज्यादा तर पकड़ो जो सबसे स्ट्रोंग है कि मानलो यहां पर आगया चार आगया ठीक है दो चार आ हाँ अभी यहाँ पे मान लो नौ आ गया है तो क्या होगा पोजिटिव लग फादर की वज़े ते जब रहें देनों में अभी नाइन्थ हाउस जो है न अगर आप कुंडली को घुमा दो हस्बंड का कौन सा हाउस बनेगा हस्बंड का मान लो यह वाइफ की कुंडली है तो यह हस्बंड बनेगा थर्ड अगर आप उसको घुमा दो राइट तो जगडे का कारण कौन बनेगा हस्बंड का भाई भी बन सकता है चोटा भाई और अगर दस हो तो प्राजर ना इस अगर ना आप यह वाई से जगडे यह कपल अभी घर के दूर रहे तो अच्छा रहता है यह सोर्स का कारण बन रहा है यहां पर अभी मान लो यहां पर पांच है तो आप बोल सकते हैं कहीं ने कहीं जो है आफेर के कारण यहां पर बच्चों के कारण भी बोल सकते हैं एट तो क्या है शक मिस अंडरस्टेंडिंग एट था हुज मिस अंडरस्टेंडिंग कभी है यहां पर अगर आ गया बारा तो क्या बोलोगे क्या कारण बन सकता है परस्नल लाइट में ट्वैल था होता है बेड़ प्लेजर का तो वो भी एक कारण बन सकता है यहां पर ठीक है इसलिए मैं आपको सिग्निफिकेंस बोल रहा था क्योंकि आपको जब सिग्निफिकेंस पता होना आप आप इजीली बोल सकते हो राइट ऐसा है अभी आज मुझे लगता है हमने ले लिया अभी यहां तक किसको कुछ डाउट किसको है जो अभी तक कुछ समझा ही नहीं क्या चल रहा था कोई है ऐसा कोई है जिसको समझा नहीं आवाज आ रही है हमोसी बता रही है सब को समझा लग रहा है थोड़ा एजी प्रेडिक्शन में एजी लग रहा है एतल जी आपको के पी prediction लग रहा है आपको easy लग रहा है yes easy लग रहा है और इसमें ना confidence के साथ हम कह सकते कुछ भी कह सकते हैं उसमे confidence समरा बढ़ जाता है confidence के साथ ही आप बोल सकते हैं full confidence के साथ बोल सकते हो ऐसा gender हाँ अभी आप जितना practice करोगे न इसको उतना आप यह करोगे उसको मेरे से तो homework नहीं होता है practice के से इसकी practice ही की है बाकी कुछ नहीं इन्हें तो आप आटक जाओगे मैं बोली मेरे से homework नहीं हो पाता है हाँ अभी देखो आपकी कौन सी दशा चालो है दशा में क्या-क्या गर एक्टिवेट है आप देखोगे उस घर के आराउंड ही आपकी लाइफ घूम रही है करती हुए करती हुए करती टाइम कहीं नहीं करती फिल भी नहीं मैनेज होता है इतना ही खाम रहता है उसके आजबाजबी मेरी लाइफ रूम ली हाँ तो देखो अभी माद अशा भी आपको स्क्रिप्ट पढ़ना आ गया ना देखो कि क्या हाँ प्रॉब्लम है कई ना कई आपका हर्ड हाउस भी एक्टिएट हो गई इसलिए आप फुल टू बीजी हो तो कई ना कई एट्थ हाउस आपके ससुराल का भी है आपके फैमिली का भी है तो आपके हजबन आपके इसबन की फैमिली उनके आराउंड यह आप क्या कर रहे हो एफॉट्स ढाल रहे हो हाड़वर्क कर रहे हो काम ले रहे हो। राइट कैसे यहाइस करना है समझ में आपको हाँ वो तो समझ वो तो मेरे को की दिख रहा है पर मैं I'm trying कि manage करूं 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 बट कुछ और events आ जाते जो मतलब compulsory हो जाते तो यहीं नहीं हो पाता है अब यह आप देखना आराम से आपकी script कि महादाशा में नक्षत्र लेवल पे कौन सी कौन से घर activated है आपको generally मिलेगा कि वही स्टोरी चल रही है लाइश में अब से पहले अपने महादाशालोड को पकड़ो महादाशालोड के नक्षतलोड पे चेक करो कौन सी कौन सी houses activated है और देखना की कि उसी around अमरी life गूम रही कि नहीं है 8,000 है तो कई न कई stress होगा 12,000 है तो कई न कई थोड़ा सा low feeling, depression type भी feel होगा ठीक है 8,000 है तो उनकी life में इतना stress नहीं रहता क्यों तो कि वो 8,000 का काम करते हैं इसलिए अब पिर भी मज़े में रहता है यस यस आज यसे हमारा ही देखेजिए कि 8,000 मेरा अभी fully active है पर I'm busy but I'm quite busy but इतना stress नहीं है तो ये because 8,000 को use कर रहे इसलिए यस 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 जिस दिन आप accord से थोड़ा सा दूर चले जाओगे तो stress बढ़ जाएगा पर आपने अपने street बनाएंगे मतलब जो भी है महादेशा की उनका prediction बना क्याप को बेचेगे यस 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 आप देखो कौनसी कौनसी घर है वो गर की significance देखो देखो मैच हो रहा है के नहीं है न और उल्टे सीधे नंबर देखके डर मत जाना कई अमरे पास उपाय है आगे चलके तो बीमारी बीमारी वाले अगर घर हो तो ज्यादा उसको seriously मतले न तीक है उसकी अगरे चलके देखेंगे और किसी को कुछ doubt हो तो पूछ लो फिर अभी अगले session में लेते हूं ठीक है तो अगले session में लेते और practice करना सब लोग थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे आएगा यह ऐसा नहीं कि एकदम से आएगा पर try करना कि धीरे धीरे एक एक predictions तो भी दो अगर उसके जूपिटर का कोई रोल हो उसमें तो देगा कि नहीं तो आपका बोलना था कि नहीं वो देगा समझ देगा समझ लेजी मेरे एथ में एक का लॉड सेटन है तुझें इन थर्ड हाउस एट का लॉड मेरा थर्ड हाउस में बैठ था, यहाँ एक का लॉड मेरा थर्ड हाउस में बैठ है, नहीं आपका 8 का लौड को ने है? सेटन है, और कीपी में कहा बैठा है हो? धर्डा उस में बैठा है, तो कही ने कही क्या हो रहा है कि आपकी अभी की दशा में कही ने कही positive houses भी एक्टिविट हो गया? सकता है, 9th भी एक्टिवेट हो, 5th भी हो, 11th भी हो, ठीक है? 9th भी एक्टिवेट है, 11th भी एक्टिवेट है, अभी धिक है? देखो, 3rd house में जो है न, कितने डिगरी पे बैठा है आपका? 10 दिग्री पर दोनों Jupiter और सेटन साथ में बैठे हैं और दोनों 10 दिग्री के Jupiter और सेटन साथ में बैठे है ठीक तो थर्ड हावस में ना बहुत सारी चीजे एक तो documents हो गए एक बार चेक कर लाना कि documents related कभी कुछ documents गूम गए है ना या फिर कुछ डॉक्यमेंट से इशू आ गए किसी ने डॉप्लिके डॉक्यमेंट दे दी या फिर यंगर सिब्लिंग हो गए है ना या फिर कभी टूर पे जा रहे थे तब दिक्कत आ गई है ना तो थर्डाउस में बहुत या फिर कॉन्फिडन्स या फिर आपको जितना यह हो रहा है यह हो रहा है बस यह आ रहा है तो कुछ न कुछ तो एक चीज को इफेक्ट देगा ऐसा नहीं कि सारी चीजों में आपको पीड़ा देगा कहीं ने कहीं आपको जो परफॉर्मन्स जो है आपका वह पूरे फुल इस्ट में परफॉर्म नहीं कर पारे हो ठीक से और आपको उसी से पीड़ा है क्या पीड़ा है कि मैं पूरे ठीक तरह से अपना 100% दे के नहीं कर रही हो काम मैं टाइम नहीं दे पारी हूँ या फिर करने पारी हूँ यहीं पीड़ा का कारण क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है तो यह आप जो वह है कि मैं 100% दे नहीं पा रही हूँ तो कोई एक चीज एफेट करेंगी ऐसा नहीं कि सारी चीज एफेट करेंगी पर कुछ तो एक होगा जो पीड़ा दायक होगा खिर में चाहिए कि यह चीज है ना वह सिर्फ इसमें मैच कर रही हैम राशी चार्ट में देखए है तो कि मेरे को बहुत पेइन दे रहा है मतलब फिस्कली कि मेरे वह इस्कीन वाला इस्यु है तो वह कहीं ना कहीं मेरे को सबसे जादा अभी देखा जाए तो negative point वही हो जाता है पर वो जो ब राशी चार्ट में देखते हो तो connection मिल जा रहा है के पी मिनिंग मैच हो रहा है अभी हो गया match येस अभी हो गया अभी हो गया नहीं होगा 100% होगा और अभी आगे चलके हम देखें कि और बहुत सारे ऐसा नहीं कि एक ही गर से पीड़ा है तीन चार भी आपको मिलेंगे थोड़ा सा हम deeply जाएंगे तो उसमें भी आपको कई ने कई first house भी मिलेगा आपको वह आगे चेक करे हैं मैं बूला ता हम बाद में देखेंगे तो आगे है वह अभी ठीक करने चे से practice और next Friday फिर आम लेते हमारा next class थीक है और यूकुत को चलो गूड़ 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 गूड़नाइट ऻीत है झाल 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 झाल